नमस्कार, मैं हूं नीतू कुमार और आप देख रहे हैं E24 का Facebook पेज और यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे 70 के दशक की बेहद खूबसूरत और बोल्ड एक्ट्रेस जीनत अमान की। वो जीनत अमान जब फिल्मी पर्दे पर आई तो हीरोइन की परिभाषा जो है वो बदल गई थी। Bollywood की हीरोइन जो है बहुत ही बिंदास हो गई थी। Bollywood की हीरोइन जो है कम कपड़े पहनकर फिल्मी पर्दे पर दिखने लगी थी और हीरोइन जो है बिल्कुल हॉलीवुड हीरोइन जैसी हो गई थी। जी हाँ, जीनत अमान जो है बहुत ही खूबसूरत और उस दौर की जो है बहुत ही मॉडर्न हीरोइन मानी जाती थी। उनकी फिल्मों में जो है उनके बड़े बिंदास रोल हुआ करते थे और अमिताभ बच्चन के साथ उनकी जोड़ी जो है बहुत हिट मानी गई। उस दौरान उन्होंने कुर्बानी जैसी फिल्म की जिसमें उनके बहुत ही बोल्ड सीन्स थे, बोल्ड गाने थे। आप जैसा कोई मेरी ज़िंदगी में गाना जो आया तो जीनत अमान को देखने वाले जो हैं बिल्कुल उन पे फिदा हो गए। चाहे उनकी वो पहली फिल्म हो हरे रामा हरे कृष्णा जिसमें वो नज़र आई थी और बहुत ही गजब का रोल हरे रामा हरे कृष्णा में था उनको। देवानंद की खोज कही जाती है जीनत अमान। और इसके बाद आपको बता दें बहुत सारे जो है उनके वेस्टर्न किरदार वो निभाती थी और लोग जो हैं वाकई उनकी अदाओं पर फिदा होते थे। और जिस तरह से वो उन्होंने उनका एक गाना लिया था कि चुरा लिया है तुमने जो दिल को, तो वाकई में वो लोगों के दिल को चुरा लिया करती थी। जीनत अमान जो हैं अब 70 साल की हो चुकी हैं और देखा जाए तो उनकी लाइफ में बहुत सारी कंट्रोवर्सीज भी रही। उनकी फिल्मों की तरह उनकी पर्सनल लाइफ की भी बहुत चर्चा होती रही। उनकी दो शादियां हुई, दो नहीं तीन आ, कह सकते हैं शादियां हुई और कोई भी शादी जो है आ, बहुत सही सलामत नहीं रहा। हर शादी से कुछ न कुछ विवाद रहा। तो हम आपको आज उनकी निजी ज़िंदगी की कुछ कहानियां बताएंगे। आपको बताएं कि अब्दुल्ला फिल्म की शूटिंग के दौरान जो है जीनत अमान की लाइफ में आए थे संजय खान। संजय खान वो एक्टर जो कि 60 और 70 के दशक में उन्होंने भी बहुत सारी हिट फिल्में दी और संजय खान के साथ अब्दुल्ला फिल्म की शूटिंग के दौरान जीनत की नज़दीकियां बढ़ गई और उस दौरान जो है संजय खान मैरिड थे, उनके बच्चे थे, लेकिन इसके बावजूद जो है फिल्म के हीरो हीरोइन में प्यार हो गया और प्यार इस कदर हुआ कि संजय खान ने जीनत अमान से दूसरा निकाह कर लिया। शादीशुदा होते हुए भी उन्होंने जीनत से निकाह कर लिया और जीनत जो है जब शादी हो गई तो उन पे बिल्कुल अपने हक जमाने लगी और अब दो दो महिलाओं के बीच जो है संजय खान फंस गए थे। कुछ दिनों तक तो जीनत और संजय खान का रिश्ता बहुत अच्छा रहा था, लेकिन बाद के दिनों में जो है इस रिश्ते में करवाहट आने लगी और एक बहुत ही अजीब सा कह सकते हैं आरोप जो है संजय खान पर लगा हुआ है। उन्होंने जीनत अमान ने सरेआम इस बात को बताया था। कहा जाता है कि एक वक्त ऐसा आया जब संजय खान और जीनत अमान के रिश्ते जो है ख़राब होने लगे। उसके बाद जो है जीनत अमान जो है उनके उनसे मिलने एक होटल में गई थी जहां एक पार्टी चल रही थी। वहां पे संजय खान की वाइफ भी थी और कहा जाता है कि जब जीनत ने उनसे अपने अपने और उनके रिश्तों के बारे में बात करनी चाहिए उनसे, उन्होंने उनसे यही कहा होगा कि आप मुझे समय नहीं देते हो या आप हम दोनों के रिश्ते में जो है वो ख़त्म होते जा रहे हैं। तो इसी मुद्दे पर कहा जाता है कि एक अलग कमरे में जाकर जो है संजय खान जीनत अमान से बात कर रहे थे और वहीं पर उनकी वाइफ भी थी और उसके बाद जो है संजय खान और उनकी वाइफ ने जीनत अमान को बहुत मारा पीटा था। कहा जाता है कि बिल्कुल जानवरों की तरह उनको इतना पीटा गया था कि उनके पूरे चेहरे जो है, उनका पूरा चेहरा खून से भर गया था, चेहरे में कई जगह जख्म हो गए थे और करीब आठ से नौ दिनों तक जीनत अमान जो है अस्पताल में पड़ी रही थी। लेकिन संजय खान के प्रति उनके मन में इतना उस समय प्यार था कि उन्होंने उनके खिलाफ कुछ नहीं बोला, कोई केस नहीं किया। अगर जीनत अमान संजय खान के खिलाफ केस करती तो वो बुरे फंसते, लेकिन उन्होंने उस समय चुप्पी साध ली। बाद के दिनों में जब उनका और संजय खान का रिश्ता पूरी तरह से खत्म हो गया, तब उन्होंने बताया कि किस तरह से संजय खान और उनकी वाइफ ने उनकी पिटाई की थी। एक ऐसा रिश्ता था जहां पे पहले संजय खान को जीनत अमान से प्यार हुआ, अपने परिवार और अपनी अपनी वाइफ को धोखा देते हुए उन्होंने जीनत अमान से शादी की और फिर उसके बाद वो जो है फिर जीनत से दूर जाने लगे। तो इस पूरे रिश्ते में जीनत जो है कहीं ना कहीं वो खुद को वो ठगा हुआ महसूस करती रही। इसके बाद 80 के दशक में जो है उनकी लाइफ में एक बार फिर से कोई आया और वो नाम थे मजहर खान। मजहर खान के साथ जो है जीनत अमान का कि दोनों की शादी हुई, दोनों के दो बेटे हुए। लेकिन इस शादी में भी जीनत अमान के साथ जो है डोमेस्टिक वायलेंस के केस जो है उन्होंने बताया जाता है कि उन्होंने अपने पति पर यह आरोप लगाया था कि वो उनके साथ बहुत मारपीट करते थे और ये शादी बहुत अच्छी नहीं चली और कहीं ना कहीं बहुत करवाहट भरी रही। बाद के दिनों में जो है एक बीमारी की वजह से मजहर खान का निधन हो गया। जीनत अमान का नाम जो है पाकिस्तान के क्रिकेटर इमरान खान से भी जुड़ा। जी हाँ, एक एक समय ऐसा था जब इमरान खान को जो है India में वो बहुत पॉपुलर थे, महिलाओं के बीच वो बहुत पॉपुलर थे, लड़कियां उनकी दीवानी हुआ करती थी और तब ये कोई नहीं फील करता था कि वो पाकिस्तानी खिलाड़ी है तो उसको कोई ना पसंद करे। जितना उनको पाकिस्तान में प्यार मिलता था उतना ही प्यार उनको हिंदुस्तान में भी मिलता था और बहुत सारे विज्ञापनों में वो नजर आते थे। तो उनका मुंबई आना जाना बढ़ा और उनके मैचेस देखने जो है जीनत अमान जाया करती थी और फिर इसी दौरान उन दोनों के बीच अफेयर हुआ। लेकिन जो है ये रिश्ता शादी तक नहीं पहुंचा। आपको बता दें उस दौरान जो है इमरान खान के सिर्फ India में ही नहीं देश विदेश में भी कई सारे अफेयर्स के किस्से होते थे और उसमें से एक नाम जो है जीनत अमान का भी था। और एक समय ऐसा था जब उनकी टीम के खिलाड़ी जो है जीनत अमान को भाभी कहकर चिढ़ाया करते थे। तो ये कहानी तो प्यार तो हुआ दोनों के बीच, लेकिन इस रिश्ते को कोई नाम नहीं मिला, कोई शादी वाली कोई ऐसी बात नहीं थी। इसके बाद जो है आपको बता दें कि सालों बाद जो है जीनत अमान के दो बेटे हुए, उन्होंने अपने दोनों बेटों की परवरिश में ध्यान दिया। कुछ साल पहले जीनत अमान ने सरफराज नाम के एक शख्स पे केस किया, तो पता चला कि भाई ऐसा क्या हुआ, उन्होंने केस किया। तो पहले तो लोगों ने यही सोचा कि हाँ हो सकता है कि किसी ने उनके साथ कोई ऐसे धोखाधड़ी की है, बदमाशी की है। बाद में जब मामला मामले की पुलिस ने जांच की तो बात कुछ और निकली। आपको बता दें कि साठ उस समय जीनत अमान की उम्र जो है पैंसठ साल की रही होगी और उन्होंने तीसरी शादी जो है सरफराज नाम के शख्स से की। सरफराज एक जो है कंस्ट्रक्शन के काम से जुड़ा हुआ शख्स था और एक पार्टी के दौरान उनकी जीनत अमान से मुलाकात हुई और जब ये शादी हुई थी उस समय जीनत जो है पैंसठ साल की थी और सरफराज की उम्र जो है पैंतीस साल की थी। वो शादीशुदा शख्स था, दो बच्चों का पिता था, लेकिन इसके बावजूद वो जीनत अमान के प्यार में पड़ गया और खुद से करीब तीस साल बड़ी एक्ट्रेस से उन्होंने शादी की। और जीनत अमान ने आरोप लगाया था कि सरफराज ने उन पर धोखाधड़ी की और पुलिस ने जब जांच किया तो एक मौलवी ने भी बताया कि उन्होंने जीनत अमान और सरफराज का निकाह करवाया था। सरफराज का असली नाम जो है अमन खन्ना था, लेकिन जीनत अमान के चक्कर में उन्होंने अपना धर्म बदल लिया था। वो उनके साथ जो है हज करने मक्का भी गए थे और जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं उसमें जीनत अमान ने अपने पति का नाम सरफराज लिखा था। लेकिन जीनत की ये तीसरी शादी भी चली नहीं, क्योंकि बाद के दिनों में दोनों में जो है झगड़े होने लगे और फिर जो है उन्होंने सरफराज पे केस भी किया था, धोखाधड़ी का केस किया था। इसके बाद इस मामले में सरफराज ने अपना भी पक्ष रखा, इन दोनों के बीच फिर किस तरह से सुलह हुई, लेकिन अब जो इनकी तीसरी शादी भी जो है अलग हो चुके हैं, सरफराज जो है अब वो जीनत अमान से अलग हो चुके हैं। लेकिन ये मामला जो है दो साल पहले बहुत ज्यादा उछला था कि जीनत अमान ने सरफराज नाम के एक शख्स पर धोखाधड़ी का केस किया था और बाद में कहानी ये आई थी कि जीनत अमान ने खुद से तीस साल छोटे शख्स से शादी रचाई थी। कुछ दिनों तक दोनों का साथ बहुत अच्छा चला, लेकिन बाद के दिनों में दोनों के रिश्तों में खटास आई और उसके बाद जो है आपसी लड़ाई जब बढ़ी तो जीनत अमान ने उस शख्स पे केस कर दिया और सरफराज जो है उसने फिर अपने अपनी तरफ से सबूत दिए और ये दिखाया कि जीनत अमान जो है उनकी वाइफ थी हैं और उन्होंने जो है दोनों के जब आपसी झगड़े बढ़े तो उन्होंने उसको फंसाने की कोशिश की। तो ये पूरी कहानी हम जीनत अमान की बता रहे थे, जो फिल्मों में बहुत हिट रही, लेकिन निजी ज़िंदगी में जो है जीनत के रिश्ते जो है उनके पति के साथ हो चाहे उनके जो प्रेमी हो, कभी भी किसी भी रिश्ते में जो है वो बहुत सफल नहीं रह पाई।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप entertainment की कोई भी खबर मिस ना करें। चाहे Bollywood और टीवी से जुड़ी बिग न्यूज हो या स्टार्स का लाइफस्टाइल, बी टाउन की कोई पार्टी हो या सेलिब्रिटीज की डेटिंग, फिल्म और टीवी इंडस्ट्री की गॉसिप हो या कंट्रोवर्सीज, हर वीडियो मिलेगा E24 पर। तो फिर धमाकेदार entertainment के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए E24।